न्यूस क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रिकारिता को समर्थन दीजिए इस लिंक पर क्लिक कीजिए जॉइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबर्शिप को ग्रहिन कीजिए आपके सामने तीन विकल्ब नाश्कार आप देख रहे हैं न्यूस चक्र मैं अभिसार शर्मा न्यूस चक्र मैं दो मुद्धे मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ पेगसस जासूसी मामला एक बड़ा प्रश्ण सामने ये बना हुआ है कि आखिर मोदी सरकार इस मामले की जाँच क्यों नहीं करना चाह रहे है क्योंकि अब उनके सहयोगी जनता दल यूनाइटेड बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार तक में मामले की जाँच के आदेश दे दिये और देविंदर सिंग का मामला जो है वो दफन होने का नाम नहीं ले रहा कॉंग्रिस ने 20 माई के एक लेटर का हवाला दिया है और इस लेटर में अगर वो बाते सही हैं तो होश उड़ाने वाली बाते हैं दोनों की बहुत विस्तृत चर्चा करने वाला हो बने रहना होगा आपको मेरे साथ सबसे पहले हम गात बात करेंगे पेगेसिस की पेगेसिस एक ऐसा मामला है दोस्तों एक ऐसा जासूसी मामला जिसमें हमारे 40 पत्रकारों विपक्ष के कई नेताओं के फोन को हैक किया गया उनकी जासूसी कराए गई लड़कियों की जासूसी कराए गई यानि कि तमाम हदे पार कर ली गई भारत सरकार ये भी मानने को तयार नहीं कि हमने पेगसिस तकनीक खरीदी या नहीं खरीदी दुनिया भर में तमाम मुल्क इसकी जाच करा रहे हैं दोस्तों भारत को छोड़के जी हां और अब नितीश कुमार जो कि बिहार में भारती जनता पार्टी के सयोगी हैं वो भी सामने उभर कर आ गए हैं वो भी कह रहे हैं कि भाई इस मामले की जाच होनी चाहिए क्या कहा नितीश कुमार ने पहले आप सुनिये लेकिन क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है यह पार्लामेंट में कुछ पर भू रहे हैं और समाचार पत्रों में आ रहा है तुसी को देखते हैं लेकिन जो कुछ भी उसके पूरे तौर पर जाच करके कि आकर किसी को किस तरह से फोन को लोग अपने धंग से सुन रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं उस पर कमजा कर रहे हैं क्या कर रहे हैं यह तो पुरी बात आनी चाहिए जब इतने जिनों से लगातार रूप बोल रहे हैं इसके बारे में निश्चित रूप से इस पर मेरी समस्य जाच कर लेना चीए। जब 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 दिया गया है तो उसके बात पर क्या मामला है ये बात तो हम लोगों को पूरे तो जानकारी नहीं है ये बात जो आ रही हो ही ने जान रहे है कि विवाग बना हुए। लेकिन हमनों को भी तो लगता है कि इस तुरह से किसी को इस तरह से कुस्की की बात को जब्त करने की कुसिस नहीं है। लोगों को कोई मालूम है तो उस बात को रखना चाहिए उन तो यहीं चाहेंगे। दोस्तों बात यहां नहीं रुकती, राहुल गांधी इस मुद्दे पर बहुत तलख तेवर अपनाने वाले हैं, मैं आपको सपश्ट और पर बता दूँ कि इस मुद्दे पर कल, यानि मंगलवार को वो विपक्षी दलों के साथ बैठक करने वाले हैं, यानि कि विपक्ष ज आता हूं दोस्तों कि अगर मोधी सरकार इस जाच को तयार हो जाती है, तो और अगर हम इस जाच के नतीजों तक पहुंचते हैं, जहां ये प्रमानित हो जाता है, कि भारत की सरकार या भारत की कोई एजनसी, हमारे पत्रकारों के फोन हैक करा रही थी, विपक्ष के सकते किसी के कंप्यूटर में आप इस तरह से जो है परिवर्तन नहीं कर सकते संशोधन नहीं कर सकते इसलिए सरकार इस मामले से डर रही है यही नहीं दोस्तों दूसरी बड़ी खबर जो सामने उभर कर आ रही है वो यह कि वो शक्स देविंदर सिंग जो आज से कुछ महिनों पहले करीब देड़ साल पहले दो आतंकवादियों के साथ पकड़ा गया था दोस्तों और जब पुलीस ने उसे पकड़ा था तब इसने कहा था कि यह बड़ा खेले से मत बिगाड़िये उसको लेकर एक लेटर सामने उभर कर आया यह 20 माई का लेटर है दोस्तों और इस लेटर में जो लिखा गया है वो होश उड़ा देने वाली बात है मैं सपश कर दूँ ये 20 माई का लेटर है और इस लेटर में ये साफ तोर पर लिखा हुआ है कि इस मामले की जाच करानी की बिलकुल भी जरूरत नहीं है ये लेटर क्या कह रहा है मैं आगे आपको बताऊंगा मगर आज मैं इसकी चर्शा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि टेलिग्राफ की इस खबर के मताबिक कांग्रिस ने इस मुद्दे को फिर से उठाया है स्क्रीन्स पर आप देख सकते हैं रंदीब सुर्जेवाला जो की कांग्रिस के प्रवक्ता है उन्होंने इस मुद्दे को फिर उठाया है उन्होंने साफ तोर पर कहा है कि आखिर मोधी सरकार किस बात से डर रही है जिस आदमी पर आतंकवाद के एक तरह से आरोप है मोधी सरकार उस बात की जाच क्यों नहीं करवा रही है क्यों उससे हट रही है क्योंकि हमें यह नहीं भूलना चाहिए दोस्तों देवांगना कलीता, नताशा नर्वाल, उमर खालिद, आसिफ इक्बाल तनहा, सिदीक कपन इन में से कुछ आक्टिविस्ट थे और एक पत्रकार था इनके उपर तक आतंगवाद की धाराएं लगा दी गई इन में सिर्फ तीन को बेल मिली है दोस्तों, सिदीक कपन, उमर खालिद, ये अभभी जेल में सड़ रहे हैं और इनका गुना सिर्व इतना था कि इन लोगों ने सरकार से सवाल करने में सरकार से सिर्फ सवाल किया था दोस्तों ये मुद्दा क्या है? वो letter क्या कहता है? आए उसका रुख करें मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों, Lieutenant Governor का फर्मान क्या कहता है? आपके screens पर ये पूरा letter देखिए दोस्तों अब मैं zoom in करना चाहूंगा उस हिससे को जहां ये लिखा हुआ की जाच की जरूरत नहीं है क्या कहता है इससा? देखिए And whereas, the Lieutenant Governor is satisfied under sub-clause C of the proviso to Clause 2 of Article 311 of the Constitution of India that in the interest of the security of the state, it is not expedient to hold an inquiry in the case of Mr. Devinder Singh, Deputy Superintendent of Police under suspension, son of Mr. Didar Singh, R.O. Oviriguntral Pulwama, resident of Pulwama कोई जरूरत नहीं जाच की? ये कोई और नहीं बलकि Lieutenant Governor कह रहे है और Lieutenant Governor किसके नुमाइन दे है? मोदी सरकार के नुमाइन दे है आज मैं ये बात आपसे समझना चाहता हूँ ये आदमी यानि की देविंदर सिंग वो आदमी है जिसका एक बहुत काला इतिहास है ये आदमी इसका जो गुना था ये जो दो आतंकवादियों के साथ पकड़ा गया था बहुत गंबीर था क्योंकि उस स्वक्क की पुलीस ने कहा था कि हम देविंदर सिंग को एक आतंकवादी मान रहे हैं और अब आप इसे सिर्फ सर्विस से डिस्मिस कर रहे हैं मोधी सरकार के अंदर कौन है भाई जो देविंदर सिंग को बचाना चाहता है दोस्तो आज से कई महिने पहले एक साल से उपर मैंने एक शो किया था मैं उसकी आपको जहलक दिखाना चाहता हूँ क्योंकि मैंने तो आज से कई महिनों पहले ये मुद्दा आपके सामने उठाया था तब इस मुद्दा उठाने पर आप में से मेरे कई शोताओं ने मुझे देशद्रो ही कहा था समझे मेरे उशो के इस छोटे से हिस्से से और जानिये कि देविंदर सिंग का गुनाह कितना गंभीर था सबसे पहले जानिये उसके साथ कौन-कौन से आतंकवादी पकड़े गए थे देखे देविंदर सिंग जमू कश्मीर पुलीस में DSP देविंदर सिंग और क्या आप जानते हैं कि उसे जमू कश्मीर पुलीस ने गिरफतार किया है और ये गिरफतारी आम नहीं थी क्योंकि उसके साथ तीन अन्य लोग भी गिरफतार हुए है सबसे पहला शक्स जो उसके साथ गिरफतार हुआ है उसका नाम है नवीद मुश्ताक दूसरा शक्स जो उसके साथ गिरफतार हुआ है उसका नाम है रफीरादर यह बड़पुरा शोपिया का नागरिक है और साथ ही पिछले साल ही आतंकवादी बना था साथ ही इर्फांट शफी एक आड्वोकेट है और डियारू शोपिया का निवासी है आखिर एक पुलीस वाला आतंकवादीों की साथ क्या कर रहा था अगर आप यह जानना चाहते हैं कि देविंदर सिंग इतना प्रभावशाली था तो मैं आपको यह तस्वीर दिखाना चाहता हूं देविंदर सिंग की दो अक्तूबर की यह तस्वीर इस तस्वीर में आप देख सकते हैं उन तमाम विदेशी ओन्वाइज को डिप्लोमाट्स को जो धारा 370 हटाए जाने के बाद कश्मीर पहुँचे थे वहां की जमीनी हकीकत जाननी के लिए अगर आप इस फोटो को जूम इन करें तो इसमें आपको देविंदर सिंग दिखाई देगा बात यहां नहीं रुकती अब आप इस तस्वीर पर गौर कीजे यहां पर देविंदर सिंग महिंदर सिंग धोनी के साथ दिखाई दे रहे हैं जी हां ये शक्स इसकी पैट यहा यह शक्स एंटी टेरर ऑपरेशन और एंटी हाईजाकिंग ऑपरेशन में शामिल था मगर यह दो आतंक वादियों के साथ आखिर कर क्या रहा था और खासकर इद्बास्त की प्रिश्भूमी में कि यह गाड़ी जो है वो कुछ खबरों के मताबिक दिल्ली का रुख कर रही थ उसके अपने गुनाहों की फेहरिस्त क्या है यह शक्स जिसका नाम है नवीद इस तारीक पर गौर कीजे 29 अक्तूबर 2019 पाँच श्रमिकों को पाँच लेबरर्स को जो की पश्यम मंगाल से हैं उन्हें मौत के घाट उतार दिया जाता है इसका मास्टर माइंड था नवीद मुश्ताक वो शक्स जो गिरफतार हुआ है डी एसपी देविंदर सिंग के साथ और क्या आप जानते हैं कि यह लोग गिरफतार हुए थे तो इनकी गाड़ी में एके 47 और हैंड ग्रिनेट भी थे यह तमाम असला दिल्ली का रुक कर रहा था मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह जो कारवा दिल्ली का रुक कर रहा था वो कितना महत्वपूर्ण है क्योंकि दिल्ली में स्वक्तीन महत्वपूर्ण घटनाएं हो रही हैं सबसे पहले 26 जनवरी 2020 को 26 जनवरी की परेड में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी शामिल होंगे और राष्ट्रपती कोविं इस परेड की सलामी लेंगे दूसरा घटना करम शाहीन बाग की माओं ने मोर्शा लिया हुआ है नागरिक्ता बिल के खिलाप और साथ ही प्रस्तावित नर्सी के खिलाप जेनियू में भी घटना करम जारी है ऐसे हालात में ये दो आतंकवादी डियस्पी के साथ धिल्ली क जा रहे थे जमुकश्मीर के IGP विजय कुमार ने इस शक्स के कुछ और कारणा में बयां किये हैं विजय कुमार के मुताबिक देविंदर सिंग के घर में पांच हैंड ग्रिनेट्स थे और साथ ही तीन AK-47 राइफल्स वो ये भी कह रहे हैं कि उसे एक आतंकवादी की तरह ट्रीट किया जाएगा मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि एक शक्स जिसके इतिहास में धेरों इस तरह के विवाद हों क्या उसे इतनी आसानी से राश्वती का वीरता मेडल मिल जाता है ये ना भूलें कि इसकी पोस्टिंग श्री नगर एरपोर्ट में थी ऐसा दो आतंकवादियों के साथ क्या कर रहा था और दोस्तो बात यहां नहीं रुकती कॉंग्रिस ने बाकाइदा इस स्मुद्दे को उठाया था और अधीरंजन चौधरी ये शक्स अधीरंजन चौधरी जोगी लोकसभा में कॉंग्रिस के नेता हैं उन्होंने कहा था देवि सभा चुनावों में जीत मिली थी तो कॉंग्रिस ने सवाल उठाया था कि देविंदर सिंग पुलवामा में था तो इस मामले की जाच क्यों ना हो आपके स्क्रीन्स पर जम्मु कश्मीर पुलीस इसकी जाच शुरू करती है और जाच के बाद उनका ये निशकर्ष निकलत है जो आपको पढ़के सुनाने वाला हूं देविंदर सिंग वाज मूवड आउट फुलवामा टू मांक्स विफूर अटाक यानि कि हमले से सिर्फ दो महिने पहले देविंदर सिंग को पुलवामा से हटा दिया गया मैंने अभी अभी आपको पूरी तस्वीर बताई इस मैंने आपको बताया इस आदमी ने किस कदर ये दो आतंक वादियों के साथ पकड़ा गया था ये ये भी कह रहा था कि बहुत बड़ा खेल है सहाब इसे मत बिगाड़ो और आप यहां देख रहे हैं पुलवामा में ये था और पुलवामा अटाक से सिर्फ दो महिने पहले इसे वहां से हटा दिया गया देविंदर सिंग ने पुलवामा में ऐसी कौन सी जमीन तयार की थी भाई कि पुलवामा हमले के दो महिने पहले इसे हटा दिया गया आज मैं बहुती सब भ्यांदाज में आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि ये जो तमाम सवालात मैं आपको बा रहा है भाई दोस्तों उसी शो में मैंने आपको बताया था कि देविंदर सिंग का इतिहास अभी का नहीं है 2001 में जब हमारी पार्लिमेंट पर हमला हुआ था उसके तार भी देविंदर सिंग के साथ जुड़े हुए थे देविंदर सिंग पर ये आरूप था कि उसने एक आतंकवादी को कश्मीर से पहुचाया दिल्ली और उसी आतंकवादी ने हमला किया था हमारी संसद पर यह मेरे शब नहीं है दोस्तों अब आप देखिए मेरे उसी कारक्रम का एक और हिस्सा देविंदर सिंग का काला इतिहास देखिए साल 2000 में होती है तब देविंदर सिंग और उनके साथी शांटी सिंग में हम हमा स्टी एफ कैम्प में उसे टॉर्चर किया था इस खत्म में वो क्या लिखते हैं मैं आपको बताता हूं एक दिन मुझे अलताफ देविंदर सिंग डीएस पी यानि डीएस के पास ले गया डीएस ने कहा कि उसके लिए एक काम है उसने कहा कि तुम्हें एक आदमी को दिल्ली ले जाना है और उसके लिए किराय का मकान ढूनना है जिस शक्स के लिए मकान ढूनना था वो कश्मीरी नहीं बाहरी व्यक्ति था उसका नाम मुहम्मद था मैं देविंदर के सामने मजबूर था मैं मुहम्मद को दिल्ली ले गया अगले दिन उस शक्स ने कहा कि मुझे कार चाहिए हम करोल बाग गए हमने कार खरीदी दिल्ली में शक्स ने मुझे कई और लोगों से मिलवाया और अक्सर देविंदर सिंग से वो फोन पर बात करता था 13 दिसंबर को संसद में हुए हमले में मुहम्मद का हाथ था और उसे संसद के परिसर में ही गोली मार दी गई दिल्चस बात ये कि अवजल गुरू को फासी दे दी गई मगर अवजल गुरू और देविंदर सिंग के बीच में क्या लिंक था इस बात की कभी जाच नहीं हुए देखे दोस्ते एक बात मैं सपश कर दूँ अवजल गुरू एक आतंकवादी था उसके साथ कोई हमदर्दी नहीं है मैं ये सवाल कर रहा हूँ कि देविंदर सिंग जिसके तालुकात लगातार आतंकवादियों से डिखते हैं चाहे 2001 हो चाहे 2019 हो इसे श्री नगर एरपोर अपने सरकार से और यह अपने आप में हैरत की बात क्योंकि आज से करीब एक साल पहले पुलवामा में हमला होता है हमारे 40 जवान शहीद हो जाते हैं क्विंट की एक रिपोर्ट सामने आती है जिस वक्ट जो आपके स्क्रीन्स पर है और यह रिपोर्ट यह दावा करती है क CRPF लगातार हो मिनिस्ट्री से यह कह रहा था जनवरी और फरवरी में कि आप हमें एर ट्रांसवर करवाएं हमें जमीन से ना भेजें क्योंकि सुरक्षा को लेकर कई इशूस हैं यही नहीं उनके पास बखतर बंद गाडिया नहीं थी बुलिट प्रूव वेहिकल्स नहीं नतीजा आपके सामने हैं यह बात अलग है कि इस खबर के मताबिक सरकार ने क्विंट की इस रिपोर्ट को पूरी तरह से खारज कर दिया था मगर इस वक्त आपके स्क्रीन्स पर कुछ और स्क्रीन शॉट्स हैं बीएस एफ ने भी होम मिनिस्ट्री से यह अपील की थी कि आ आप हमें एर ट्रांसफर यानि प्लेन के जरीए ट्रांसफर कराएं इसे भी होम मिनिस्ट्री ने खारज कर दिया था अब यह तो सरकारी दस्तावेश सामने मौजूद हैं सरकार इसे तो खारज नहीं कर सकती दुर्भागी की बात यह है कि सी आर पी एफ ने अपनी तरफ स कोई सवाल नहीं किया और जिन पत्रकारों ने सवाल किया उन्हें देशद्रोई करार दिया गया इसी तरह से देवंदर सिंग का यह मामला जिसके तालुक आतंकवादियों से हैं उसे भी दफ्म कर दिया जाएगा फिर सवाल पूछना चाहता हूं मैं इस सरकार के अंदर को बचा रहा है मैंनो उन बच्चों की तस्वीरे आपको कारकरम की शुरुवात में बताया था इन में से कुछ को कुछ का दोश सिर्व इतना था कि वह मुसल्मान थे कुछ का दोश सिर्व इतना था कि वह जेइनियू में पढ़ते थे या जामिया मिलिया इसलामिया में प उसका अनुवाद करें तो उसका मतलब होता है विद्वियार्थी स्टुडेंट तो तालिबान के साथ तु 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 तुम सीक्रिट बाचीट कर सकते हो मampaio गर मेरे देश के मेरे जामिया मेरे जेन्यू के चात्रों से तुम बाचीट नहीं कर सकते हो उन्हें तुम देशद्रो ही बताते हो और ये देविंदर सिंग इसका क्या link है बीजेपी के साथ मैं जानना चाहता हूँ बताएगे न क्या link है देश की जनता जानना चाहती है फिर दिखाना चाहता हूँ वो letter जिसमें lieutenant governor कह रहे हैं कि कोई जरूरत नहीं है उनकी जाच करने की उस मामले की इसे सिर्फ service से dismiss कर दिया गया कोई जरूरत नहीं है मामले की जाच करने की दोस्तों राष्टुबाद के नाम पर देशभक्ती के नाम पर इस देश की जनता को भारती जनता पार्टी ने इतना मूर्ख बनाने का काम किया है जिसकी कोई हद नहीं है दोस्तों आज की तारीक में भारती जनता पार्टी ने देशभक्ती को ना मजाग बना कर रख दिया है राष्टुबाद जैसे मजबूत जजबे को इन्होंने मजाग बना कर रख दिया है मैं फिर आप से सवाल पूछ रहा हूँ इस सरकार के अंदर आखिर वो कौन है जो देविंदर सिंग को बचा रहा है बताईए कौन है वो जेम्स बॉन्ड कौन है वो जेम्स बॉन्ड जिसका बेटा पाकिस्तान में बेठे लोगों के साथ बिजनस करता है जिसके फर्म का एक साथ ही पाकिस्तान में बेठा हुआ एक शक्स है पाकिस्तान और सौधी अरब की पृष्ट भूमी का एक शक्स है और ये लोग हमें राष्ट्रवाद की दुहाई देते हैं हमें राश्रवाद का पार्ट पढ़ाते हैं बहुत आसान सा सवाल है इन सवालों की जवाब ढूंड़िए ये सवाल अपने सरकार से कीजिए वरना एक दिन बहुत देर हो जाएगी बहुत ही देर हो जाएगी अब इसार शेर्मकु दीजे इजासत नास्कार